हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। हाल ही में किस देश ने कोरिया को हराकर हॉकी जूनियर एशिया कप जीता है? आपके ऑप्शन है A Bharat, B Spain, C Japan या डी पाकिस्तान। आपका सही जवाब है ए भारत। हाल ही में किस आईआईटी ने सौर ऊर्जा का उपयोग करके समुद्री जल से हाइड्रोजन उत्पन्न किया है? आपके ऑप्शन है A IIT Mumbai, B IIT Madras, C IIT Guwahati या डी आईआईटी कलकत्ता। आपका सही जवाब है बी आईआईटी मद्रास। हाल ही में जीईएम किस राज्य में जिला स्तरीय क्रेता विक्रेता कार्यशाला आयोजित की गई है? आपके ऑप्शन है A Karnataka, B Madhya Pradesh, C Uttar Pradesh या डी पश्चिम बंगाल। आपका सही जवाब है सी उत्तर प्रदेश। हाल ही में किसने तेईसवां पुरुष एकल ग्रैंड स्लैम खिताब जीता है और इतिहास रच दिया है? आपके ऑप्शन है A Alfred G, B Ivan Dodig, C Iga Swiatek या डी नोवाक जोकोविच। आपका सही जवाब है डी नोवाक जोकोविच। हाल ही में केंद्र सरकार ने किसके नेतृत्व में मणिपुर में शांति समिति का गठन किया है? आपके ऑप्शन है A PT Usha, B Amit Shah, C Kiran Kaur या डी अनसुईया उइके। आपका सही जवाब है डी अनसुईया उइके। हाल ही में किसे बीएसएफ का डीजी नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शन है A Harpreet Kaur, B Deepansh Gupta, C Manoj Soni या डी नितिन अग्रवाल। आपका सही जवाब है डी नितिन अग्रवाल।
हाल ही में भारत के किस राज्य में उड़ने वाली छिपकली की नई प्रजाति की खोज की गई है? आपके ऑप्शन है A Kerala, B Assam, C Nagaland या डी मिजोरम। आपका सही जवाब है D Mizoram. Asia cup 2023 hybrid model में किस किन दो देशों में आयोजित किया जाएगा? आपके ऑप्शन है ए भारत और श्रीलंका, बी भारत और पाकिस्तान, सी श्रीलंका और बांग्लादेश या डी श्रीलंका और पाकिस्तान। आपका सही जवाब है डी श्रीलंका और पाकिस्तान। आउटरीच कार्यक्रम जूली लद्दाख का आयोजन किसके द्वारा किया जा रहा है? आपके ऑप्शन है ए बीएसएफ, बी भारतीय नौसेना, सी भारतीय थल सेना या डी भारतीय वायुसेना। आपका सही जवाब है बी भारतीय नौसेना। किसने हाल ही में national time release study NTRS 2023 report जारी की है? आपके ऑप्शन है ए सेबी, बी नीति आयोग, सी सीबीआईसी या डी माइक्रोसॉफ्ट। आपका सही जवाब है सी सीबीआईसी। किसे मई 2023 में हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शन है A justice Umesh Sinha, B justice Pratikar Diwakar, C justice M S Ramchandra Rao या डी जस्टिस अजय आलोक कोहली। आपका सही जवाब है C justice M S Ramchandra Rao. किसे हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन के लेखा परीक्षक के रूप में फिर से चुना गया है? आपके ऑप्शन है A P K Mishra, B Mukul Rohatgi, C Girish Chandra Murmu या डी अरविंद पनगड़िया। आपका सही जवाब है सी गिरीश चंद्र मुर्मू।
महाराष्ट्र सरकार ने किसे स्माइल एम्बेसडर के रूप में नामित किया है? आपके ऑप्शन है A M S Dhoni, B Virat Kohli, C Sachin Tendulkar या डी सुनील गावस्कर। आपका सही जवाब है सी सचिन तेंदुलकर। भारत की मेजबानी में शंघाई सहयोग शिखर सम्मेलन का आयोजन कब किया जाएगा? आपके ऑप्शन है ए दो जुलाई, बी तीन जुलाई, सी चार जुलाई या डी पाँच जुलाई। आपका सही जवाब है सी चार जुलाई। हाल ही में विश्व मधुमक्खी दिवस कब मनाया गया है? आपके ऑप्शन है ए अठारह मई, बी उन्नीस मई, सी बीस मई या डी इक्कीस मई। आपका सही जवाब है सी बीस मई। G twenty energy transition ministerial के साथ चौदहवीं क्लीन एनर्जी बैठक का आयोजन कहाँ किया जाएगा? आपके ऑप्शन है A Goa, B Kerala, C Uttar Pradesh या डी हिमाचल प्रदेश। आपका सही जवाब है ए गोवा। हाल ही में सर्वाधिक मोबाइल इंटरनेट स्पीड वाला देश कौन सा बना है? आपके ऑप्शन है ए रूस, बी कतर, सी सिंगापुर या डी अमेरिका। आपका सही जवाब है बी कतर। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने गड्ढों की रिपेयरिंग के लिए पंच रिपोर्टिंग ऐप लॉन्च किया है? आपके ऑप्शन है A Gujarat, B Karnataka, C Uttarakhand या डी उत्तर प्रदेश। आपका सही जवाब है सी उत्तराखंड।
हाल ही में आंधी यूएन की रिपोर्ट ने रिपोर्ट के अनुसार भारत ने किस देश को 422 करोड़ रुपए के हथियार भेजे हैं? आपके ऑप्शन है A Japan, B Myanmar, C Bangladesh या डी अफगानिस्तान। आपका सही जवाब है बी म्यांमार। हाल ही में किस राज्य के मंत्रिमंडल ने सीएम सीखो और कमाओ योजना को मंजूरी दी है? आपके ऑप्शन है A Gujarat, B Karnataka, C Madhya Pradesh या डी पश्चिम बंगाल। आपका सही जवाब है सी मध्य प्रदेश। हाल ही में किस देश का पाँच हज़ार चार सौ चौरासी साल पुराना ग्रेट ग्रैंडफादर पेड़ दुनिया का सबसे पुराना पेड़ घोषित हुआ है? आपके ऑप्शन है A UAE, B Chile, C Germany या डी ऑस्ट्रेलिया। आपका सही जवाब है बी चिली। हाल ही में data security council of India ने किसे अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है? आपके ऑप्शन है A Pramod Bhasin, B Anant Maheshwari, C Rajesh Talwar या डी दिव्य सिकरवार। आपका सही जवाब है ए प्रमोद भसीन। हाल ही में किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए कार्यस्थल को सुरक्षित बनाने के लिए साहस पहल शुरू की है? आपके ऑप्शन है A Kerala, B Assam, C Telangana या डी अरुणाचल प्रदेश। आपका सही जवाब है सी तेलंगाना। हाल ही में किसने द गोल्डन ईयर नामक पुस्तक लिखी है? आपके ऑप्शन है A PT Usha, B Hima Das, C Ruskin Bond या डी सुधांशु त्रिवेदी। आपका सही जवाब है सी रस्किन बॉन्ड।
हाल ही में स्पेसएक्स ने दूसरी पीढ़ी के कितने स्टारलिंक उप उपग्रहों को ऑर्बिट में लॉन्च किया है? आपकी ऑप्शन है ए बारह, बी बाईस, सी सोलह या डी पच्चीस। आपका सही जवाब है बी बाईस। हाल ही में किस देश ने भारत की डिजिटल भुगतान प्रणाली यूपीआई की इच्छा जताई है? आपके ऑप्शन है A Germany, B Japan, C Bangladesh या डी ऑस्ट्रेलिया। आपका सही जवाब है बी जापान। हाल ही में इजराइल और भारत ने किस आईआईटी में जल प्रौद्योगिकी केंद्र स्थापित करने के लिए भागीदारी की है? आपके ऑप्शन है A IIT Mumbai, B IIT Madras, C IIT Kanpur या डी आईआईटी हैदराबाद। आपका सही जवाब है बी आईआईटी मद्रास। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा महात्मा गांधी जी की प्रतिमा का अनावरण किया है? आपकी ऑप्शन है A Paris, B Sydney, C New York या डी हिरोशिमा। आपका सही जवाब है डी हिरोशिमा। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने स्टेट डैशबोर्ड और सीएम डैशबोर्ड लॉन्च किया है? आपके ऑप्शन है A Gujarat, B Odisha, C Madhya Pradesh या डी उत्तर प्रदेश। आपका सही जवाब है बी ओडिशा। हाल ही में किसने नई दिल्ली में क्वीन पाइनएप्पल लॉन्च किया है? आपके ऑप्शन है A Rajnath Singh, B Narendra Singh Tomar, C Nitin Gadkari या डी निर्मला सीतारमन। आपका सही जवाब है बी नरेंद्र सिंह तोमर।
हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता जागरूकता दिवस कब मनाया गया है? आपके ऑप्शन है ए 11 जून, बी 13 जून, सी 12 जून या डी 14 जून। आपका सही जवाब है बी 13 जून। हाल ही में भारत और किस देश के राष्ट्रीय रक्षा बलों के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्स एक्वेरियन का बारहवां संस्करण शुरू हुआ है? आपके ऑप्शन है A Japan, B Sri Lanka, C Singapore या डी मालदीव। आपका सही जवाब है डी मालदीव। हाल ही में कहाँ पहला जनजातीय खेल महोत्सव संपन्न हुआ है? आपके ऑप्शन है A Mumbai, B Nagpur, C Bangalore या डी भुवनेश्वर। आपका सही जवाब है डी भुवनेश्वर। हाल ही में किस देश ने दूसरी आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2021 और 23 जीती है? आपके ऑप्शन है A Bharat, B Sri Lanka, C England या डी ऑस्ट्रेलिया। आपका सही जवाब है डी ऑस्ट्रेलिया। हाल ही में यूआईडी के नए सीईओ कौन बने हैं? आपके ऑप्शन है A Shailesh Lodha, B Yashveer Singh, C Amitabh Kant या डी अमित अग्रवाल। आपका सही जवाब है डी अमित अग्रवाल। हाल ही में किसने फीफा यू ट्वेंटी विश्व कप खिताब जीता है? आपके ऑप्शन है A France, B Uruguay, C Brazil या डी अर्जेंटीना। आपका सही जवाब है बी उरुग्वे।
हाल ही में एडीबी और भारत ने किस राज्य में बागवानी को बढ़ावा देने के लिए 130 मिलियन डॉलर के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? आपके ऑप्शन है A Gujarat, B Karnataka, C Uttar Pradesh या डी हिमाचल प्रदेश। आपका सही जवाब है डी हिमाचल प्रदेश। हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री सिल्वियो बर्लुस्कोनी का छियासी वर्ष की आयु में निधन हुआ है? आपके ऑप्शन है ए चीन, बी इटली, सी अमेरिका या डी इजराइल। आपका सही जवाब है बी इटली। हाल ही में किस देश ने रियायती रूसी कच्चे तेल का आयात शुरू किया है? आपके ऑप्शन है ए रूस, बी भारत, सी इजराइल या डी पाकिस्तान। आपका सही जवाब है डी पाकिस्तान। हाल ही में एक लाख रुपए प्रति शेयर का आंकड़ा छूने वाला पहला भारतीय स्टॉक कौन सा बना है? आपके ऑप्शन है A MRF, B Google, C Reliance या डी अडानी पावर। आपका सही जवाब है ए एमआरएफ। हाल ही में किस राज्य सरकार ने पद्म पुरस्कारों के लिए दस हजार रुपये मासिक देने की घोषणा की है? आपकी ऑप्शन है A Punjab, B Haryana, C Rajasthan या डी उत्तर प्रदेश। आपका सही जवाब है बी हरियाणा। हाल ही में कौन सा विश्वविद्यालय 2023 और 24 में हिंदू अध्ययन केंद्र शुरू करेगा? आपकी ऑप्शन है A AMU, B DU, C JNU या डी आईआईएम अहमदाबाद। आपका सही जवाब है बी डीयू दिल्ली यूनिवर्सिटी।
हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने नेशनल ट्रेनिंग कॉन्क्लेव का उद्घाटन कहाँ किया है? आपके ऑप्शन है A Guwahati, B Amritsar, C Kolkata या डी नई दिल्ली। आपका सही जवाब है डी नई दिल्ली। हाल ही में किस शहर की पुलिस ने 14 जून को नो हॉर्न डे घोषित किया है? आपके ऑप्शन है A Mumbai, B Nagpur, C Hyderabad या डी कोलकाता। आपका सही जवाब है ए मुंबई। हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति जोस एडवार्ड डॉस सेंटोस का निधन हुआ है? आपके ऑप्शन है ए चीन, बी अंगोला, सी अमेरिका या डी ऑस्ट्रेलिया। आपका सही जवाब है बी अंगोला। हाल ही में दुनिया की सबसे बड़ी ऑफिस बिल्डिंग किस राज्य में बनाई जा रही है? आपके ऑप्शन है A Gujarat, B Maharashtra, C Tamil Nadu या डी उत्तर प्रदेश। आपका सही जवाब है ए गुजरात। हाल ही में किस देश ने भारत को 105 प्राचीन कलाकृतियां सौंपी हैं? आपके ऑप्शन है ए यूएई, बी रूस, सी अमेरिका या डी यूनाइटेड किंगडम। आपका सही जवाब है सी अमेरिका। हाल ही में कहाँ तीन दिवसीय अमृत युवा कलोत्सव का उद्घाटन किया गया है? आपके ऑप्शन है A Jaipur, B Srinagar, C Bengaluru या डी नई दिल्ली। आपका सही जवाब है बी श्रीनगर।
हाल ही में किस राज्य में आवारा कुत्तों के लिए क्यूआर टैगिंग का नया पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया है? आपके ऑप्शन है A Gujarat, B Maharashtra, C Tamil Nadu या डी उत्तर प्रदेश। आपका सही जवाब है बी महाराष्ट्र। हाल ही में भारत और अमेरिका के बीच स्वच्छ ऊर्जा साझेदारी की मंत्री स्तरीय बैठक कहाँ आयोजित की जाएगी? आपके ऑप्शन है A Pune, B Mumbai, C Patna या डी नई दिल्ली। आपका सही जवाब है डी नई दिल्ली। ऐसी और अच्छी नई जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।